दोस्तों, आज हम बात करेंगे various switches, poles, gangs, throws और सिंबल्स, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम से पूछे जाते हैं, जैसे JE, AE, H P S S C, H W P S S C, जितने भी वेरियस Switches है उसके बारे में सिंबल आपको जैसे क्वेश्चन में दिया होगा और लिखा होगा कि ये किस टाइप का स्विच है, तो आपको उसको आइडेंटिफाई करना होता है कि किस टाइप का स्विच है। तो कई बार काफ़ी आसान क्वेश्चन भी आपको कंफ्यूजन में डाल देता है, जैसे और जे ई ए के अलावा इलेक्ट्रिशियंस के एग्ज़ाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इलेक्ट्रिकल Electrician के एग्ज़ाम के लिए। तो आप देख सकते हैं वेरियस Symbols और Switches। आइए हम एक एक को डिस्कस करते हैं बहुत आराम से। देखिए, सबसे पहले हम डिस्कस कर रहे हैं जैसे आप single pole, single pole single throw S P S T, shortcut में हम इसको बोलते हैं S P S T switch जो होता है उसका सिंबल कुछ ऐसा होता है आपके सामने देखिए, सिंगल पोल सिंगल थ्रो, यानी कि मतलब सिंगल पोल सिंगल पोल एक ही टिप में ये होगा, और सिंगल थ्रो जैसे इस पोजीशन में ये ऑन होगा और ऊपर जाएगा तो उस पोजीशन में क्या होगा, ये ऑफ होगा। तो उसके बाद अगर हम बात करें सिंगल पोल डबल थ्रो की, मतलब अगर ये ऊपर जाएगा तो ये ऑफ होगा, सॉरी ऊपर वाला स्विच ऑन होगा। ये वाली यहाँ पे देखिए, एक minute, let me clear it. देखिए ये एक यहाँ से एक टर्मिनल यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा। जब ये नीचे होगा तो नीचे वाली सप्लाई ऑन होगी, जब ये ऊपर होगा तो ऊपर वाली सप्लाई होगी, मतलब डबल थ्रो है, नीचे भी थ्रो है और ऊपर भी थ्रो है, तो इसलिए इसको कहते हैं S P D T guys. उसके बाद आता है double pole single throw. Double pole ऐसे उसमें बीच से ये अटैच्ड होंगे और जैसे आप नीचे को करेंगे तो सप्लाई क्या होगी, ऑन होगी, ये आपका शॉर्ट सर्किट होगा, और जैसे ऊपर होगा तो ये सप्लाई ओपन होगी। उसके बाद आइए देखते हैं डबल पोल डबल थ्रो। देखिए डबल पोल डबल थ्रो कुछ ऐसा होता है, उसमें आपको यहाँ पे चार इस तरह के टर्मिनल होंगे और ये एक दूसरे से कनेक्टेड होंगे, और जब नीचे आएगा तो ये और ये इसके साथ सप्लाई कनेक्ट होगी, और ऊपर जाएगा तो इसके और इसके साथ सप्लाई हमारी कनेक्ट होगी। तो गाइज़ ये था हमारे पास डी पी डी टी, यानी कि फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है आपसे कि डी पी डी टी की फुल फॉर्म क्या होती है, डबल पोल डबल थ्रो। तो गाइज़ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें, क्योंकि वैल्यूएबल वीडियोस हम आप तक लेकर आते हैं टेक्निकल नॉलेज और एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले। तो उसके बाद है guys single pole one one way switch. देखिए single pole one way switch मतलब अगर इस तरह का सिंबल दिया होगा, इस तरह का सिंबल अगर दिया होगा आपके पास ऐसे, ये ऐसे, एक तरह से इसको आप ये समझिए, ऐसे याद रखने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे इसको सिंगल होगा तो मतलब एक पोल, डबल होगा मतलब दो पोल, है ना, और ट्रिपल होगा मतलब तीन pole, one way switch, one way switch, one way switch. Okay guys, अब टू वे स्विच कैसा होता है? टू वे स्विच में क्या होती है, दोनों साइड जो ऊपर नीचे जो क्या होती है लाइनिंग होती है। Two way switch six ampere capacity has been होता है, जो घरों में यूज़ होता है सिंपल स्विच, उसको बोलते हैं two way switch. Six ampere capacity जिसकी होती है current capacity. Corded operated single pole one way switch होता है, है ना। अगर आपके पास सिंबल थोड़ा सा यहाँ से मुड़ जाए, देखिए पोल के वहाँ से अगर ऐसा नीचे को एरो है तो उसका मतलब वो है cord operated single pole one way switch, cord operated single pole one way switch. आइए नेक्स्ट आगे चलते हैं थोड़ा। इंटरमीडिएट स्विच का सिंबल कैसा होता है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, मैं बहुत आराम से स्क्रॉल कर रहा हूँ याद रखने के लिए। Single, double, triple gang switches, देखिए क्या होता है इसमें। इंटरमीडिएट स्विच कुछ ऐसा होता है, क्रॉसिंग और बीच में सर्कल। स्विच सिंबल, अगर कहीं पे आप ऐसा सिंबल देख रहे हो, सिंपल सर्कल और एक लाइनिंग उसको ऐसे परपेंडिकुलर टच कर रही है तो उसको स्विच बोलते हैं ना, वो स्विच का एक तरह से सिंबल है। डिमर का स्विच हम सभी जानते ही है। उसके बाद लाइटनिंग पॉइंट कहीं लैंप है तो उसको क्रॉस से रिप्रेजेंट करते हैं। इमरजेंसी सेफ्टी लाइटनिंग, ये कई जगह आपने हॉस्पिटल्स कई जगह देखा होगा इस तरह का जो इमरजेंसी लाइटनिंग सेफ्टी पॉइंट जो रहता है। तो उसके बाद है गाइस सिंगल फ्लोरोसेंट लैंप, इसका जो स्विच कुछ ऐसा रहता है। उसके बाद है मेन कंट्रोल और इनटेक पॉइंट, जहाँ से आपका जो मेन इनटेक पॉइंट है उसका सिंबल ऐसा रहता है। उसका जो मेन स्विच आपका MC main miniature circuit breaker के पास जो होता है उसको उसको इस तरह से सिंबल से भी रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे। Again I am saying like that, like that. उसके बाद है गाइस राइट साइड चलते हैं। अगर आपको आपको लिखा हुआ gang switch, G N G word इसमें जोड़ देते हैं। हमने इससे पहले पढ़ा था कि देखिए हमने पढ़ा था single pole one way switch, ये पढ़ा था single pole one way switch. अगर बीच में हम इसको ऐसे डार्क कर दे तो एक और टर्मिनोलॉजी एडअप हो जाती है इसमें गैंग, है ना। अब ये क्या है, single gang switch, double gang switch, triple gang switch. Okay guys, अब सिंगल टू वे स्विच कुछ ऐसा होगा, है ना, बीच में ऐसे, और double two way switch, double two way ऐसे होगा और बीच में आपको ऐसे रिप्रेजेंट करना है उसको डार्क करके, triple two way switch. Okay guys, next projector और लैंप रिफ्लेक्टर, जिसका जो सिंबल ऐसे रहता है। उसके बाद प्रोजेक्टर और लैंप रिफ्लेक्टर का सिंबल, उसके बाद स्पॉटलाइट का सिंबल कुछ ऐसे रहता है गाइस, स्पॉटलाइट डबल एरो आपने horizontally toward the right hand side आपको ऐसे ड्रॉ करनी है, ठीक है। उसके बाद है सॉकेट आउटलेट, जहाँ से आपका सॉकेट आउटलेट है उसका सिंबल कुछ ऐसा रहता है, सॉकेट आउटलेट। बार बार आप इसको देखोगे और प्रैक्टिस करोगे तो आपके माइंड में ये सिंबल हो जाएंगे, फिक्स हो जाएंगे। देखिए पुश बटन और उसके बाद इलेक्ट्रिक बेल जो घरों में होती है उसका सिंबल कुछ ऐसे होता है, it's the symbol of electric bell. और उसके बाद ऑटोमेटिक फायर डिटेक्टर, उसका सिंबल कुछ ऐसे होता है। अच्छा गाइस, एक सिंबल मैंने जानबूझ के यहाँ पे नहीं डाला हुआ है, that is energy meter. Energy meter का सिंबल आपने कमेंट सेक्शन में आप ड्रॉ करके अपनी कॉपी में या उसका फ़ोटो लेके कमेंट सेक्शन में अपलोड कर सकते हैं। तो ये आपके लिए एक होमवर्क है। एनर्जी मीटर का सिंबल आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपलोड करना है। तो गाइज़ ये थी हमारे पास वेरियस Symbols और switches, poles, gangs, throws, symbols, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। So okay guys, thank you for watching this video and do subscribe and share.